ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो साधर जैसी क्रश्न हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारे धर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशिफल यराशिफले 27 मई 2023 शनिवार का दिन है जैस्ट महा के शुक्लपक्ष की शष्ठितिती है मघा नामक नक्षत्र होगा तथा सिंग रासी में चंदरमा बिराजित रहेंगे दिशसूल के अगर हम बात करें तो पूर दिशा में होंगे इसलिए पूर दिशा की यात्रा करना नुकसान दाई साबित होगा अगर किसी कारणवस पूर दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा अवश्यक हो तो अध्रक खाकर के यात्रा औरंब कर सकते हैं राहुकाल जो कि प्रातह नो बजे से शुरू हो करके दस बज के तीस मिनिट तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब एवा मांगली कारिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णे आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दि हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की ब्रशब राशी में वहीं चंद्रमा जो की सिंग राशी में मंगल ग्रह करक राशी में बुद्ध ग्रह मेश राशी में देव ग्रु ब्रहस पती जो की मेश राशी में शुक्र ग्रह मिथुन र प्राप्त हो सकती है परिवार में शुब और मंगली कारिक्रम संपन्न होंगे नई खुश खबरी इनको प्राप्त हो सकती है अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी 12 राशी वालों का देनिक राशी फल पताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्दक वीडियो को अंतर तक समाप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सद उपयोग करे रिस्तेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य शंबंदी महत्वपूर्ण योजनाये बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संपत्ती संबंदी कोई कारियदी रुकावट आ जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मध्वेद उत्पन हो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई सा जाएगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को पड़ाई के प्रती गंभी रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के उपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मित करेंगे अर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महत्यपूर्ण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भावकता वश बिलकुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाई के रूप में गणेश जी क कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्च पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यक्तित होगा इसे आपके मैं सम्मान में व्रद्धी होगी तथा नई उपलब्दी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय विरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्यपूर्ण कायम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करें जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली चतर रखने के लिए बजट बनाकर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नए नोकरी या नए काम की आप शुरुआत कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वह आगी चल करके आपको अच्छा फाइदा देगा और के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चडाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंधित रुके आपकी बुद्धिमानी वा सूजबूच की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बरते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात तथा मेंगलिक कारिक्रम संपन होने की योजना बनेगी तथा रिस्तोदारों की आबा जाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरवाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तोदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की जोशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा को नजर अंदाज न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते ह आप पूर्ण रूप से एकागर चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहे हैं तो कुछ समय के लिए इस्थगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूरवयत रहेंगे अनावश्यक खर अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरिक तथा मानसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय था वाहन की खरीद फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मद्भेद उत्पन हो सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्भराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्म इश्वा रहेगी परन्तु यह तातका लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी के उशक्ता नहीं है कुछ समय बात सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कारिय से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय वतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपक का आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाय तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको पताए हैं हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद